हेलो दोस्तों, welcome to galaxy classes. बहुत बहुत स्वागत है बच्चों आपका। तो जैसे कि आप जानते हो स्टूडेंट्स, भारत और उसके डिफेंस सेक्टर को लेकर एक इम्पॉर्टेंट अपडेट है। SIPRI काफ़ी न्यूज़ में है, जैसे कि आप देख पा रहे हो। तो ये एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जो कि रिपोर्ट पब्लिश करता है और इसने अभी कौन सी रिपोर्ट पब्लिश करी है, जो ग्लोबल MilitarySpending है उसमें अलग-अलग देशों की यहाँ पे रैंकिंग है कि कौन जो है अपने डिफेंस में सबसे ज़्यादा खर्चा करता है, ठीक है, एक्सपेंडिचर करता है वो, ताकि उनका डिफेंस सेक्टर जो है वो स्ट्रांग बने, ठीक है। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स बात करेंगे हम भारत की रैंक क्या है, फोर्थ रैंक है इन ग्लोबल MilitarySpending. तो क्या रही है स्टूडेंट्स, फोर्थ रैंक पे रही है भारत की स्पेंडिंग। यहाँ पे जो खर्च है कितना रहा है, डॉलर 83.6 बिलियन, तो याद रखेंगे इसको। तो स्टूडेंट्स ये 2023 का डेटा है, 2024 में पब्लिश हुई है, तो डेटा 2023 का रहेगा। वहीं अगर हम बात करें तो पहले रैंक 3 पे था इंडिया, अभी जो है वो रशिया ने टॉप कर लिया है इंडिया के आगे, तो रैंक 3 पे अभी रशिया आकर भारत हमारा चौथे नंबर पे हो जाता है। बात कर रहे हैं हम ग्लोबल MilitarySpending की, ठीक है स्टूडेंट्स। और हम SIPRI के बारे में भी जानेंगे, टॉप 10 रैंकर्स जो देश हैं उनके बारे में देखेंगे, साथ में ही स्टूडेंट्स डिफेंस सिस्टम को समझेंगे आज हम भारत और दूसरे देशों का कि क्या लेवल है, क्या एक्सपेंडिचर उनका है, स्पेंडिंग कितना है। तो स्टूडेंट्स ध्यान से सुनिएगा और बने रहिएगा सेशन में। देखेंगे यहाँ पे कि और जो स्टूडेंट्स न्यूज़ आर्टिकल्स हैं यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट डेटा मिलेगा, अलग-अलग कंट्रीज का, देशों का जो defence expenditure है वो देखने को मिलेगा, जो उनकी MilitarySpending है, अलग-अलग जो मिसाइल सिस्टम्स हैं, एयरक्राफ्ट्स हैं, इक्विपमेंट्स हैं, उनके अंदर वो खर्चा करते हैं, उसका इंपोर्ट एक्सपोर्ट होता है, राइट स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे देखेंगे India fourth largest military spender है अकॉर्डिंग टू द SIPRI की रिपोर्ट। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे देख लेते हैं एक बार ये SIPRI क्या है। देखिए Stockholm International Peace Research Institute को हम SIPRI कह रहे हैं यहाँ पे, ठीक है स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे जो SIPRI है हर बार ही अपना डिफेंस का डेटा अलग-अलग देशों का स्पेंडिंग रिलीज करता है, ठीक है। तो ऑफिशियल साइट पर भी आप इसमें बहुत ज़्यादा डिटेल्स देख सकते हो, बट यहाँ पे हमने आपके लिए समराइज करा है, राइट, कि जितना आपके लिए रेलिवेंट है, आपकी एग्जामिनेशंस के लिए रैंक्स पूछ सकते हैं, कितना स्पेंडिंग हो रहा है, कितना खर्चा है, ठीक है, वो आपके लिए जानना जरूरी हो जाएगा। तो यहाँ पे स्टूडेंट SIPRI जो है वो सिक्स में 1966 में फॉर्म हुआ था, जो कि इसका फॉर्मेशन ईयर हो जाएगा। तो 1966 और SIPRI. फिर देखेंगे यहाँ पे टेज एरलैंडर और एल्वा मिर्डल क्या है, इसके फाउंडर्स हैं जिन्होंने इसको बनाया। यहाँ पे स्टॉकहोम स्वीडन में लोकेटेड है, राइट स्टूडेंट्स। लोकेशन कहाँ पे है, स्टॉकहोम। तो ये है Stockholm International Peace Research Institute, जो रिपोर्ट इन्होंने पब्लिश करी है 2023 के डेटा के हिसाब से 2024 में करी है। तो नाम है उसका trends in international arms transfer, जो भी ट्रांसफर है इक्विपमेंट्स का, आर्म्स का, एम्यूनिशन का, एयरक्राफ्ट्स का, डिफेंस सिस्टम्स का और इक्विपमेंट्स का, ठीक है। तो यहाँ पे trends in international arms transfer report का नाम हो जाता है जो ये पब्लिश करती है, ठीक है स्टूडेंट्स, ये इनकी पब्लिकेशन है। तो इसके अकॉर्डिंग अब हम देखेंगे कि MilitarySpending टॉप टेन देशों में से अलग-अलग देशों का कितना है। तो देखो पहले नंबर पे कौन रहा है यहाँ पे, यूनाइटेड स्टेट्स, ठीक है, अमेरिका जो है वो टॉप पे है। यहाँ पे स्पेंडिंग की हम बात कर रहे हैं, यहाँ पे खर्चे की बात कर रहे हैं, ठीक है, कि हम जो है अपने डिफेंस सेक्टर को, मिलिट्री को स्ट्रॉन्ग करने के लिए कितना खर्चा कर रहे हैं। तो यहाँ पे कितना है इनका, सबसे ज्यादा है स्टूडेंट्स 916 बिलियन डॉलर, ठीक है, तो याद रखेंगे। फिर दूसरे पे चाइना है, चाइना है कितना, 296 बिलियन डॉलर, राइट स्टूडेंट्स। फिर रशिया आ जाता है, ठीक है, पहले तीसरे नंबर पर भारत होता था, अब जो है भारत का रैंक यहाँ पे फोर है। तो ऐसा नहीं है कि स्टूडेंट्स यहाँ पे डिक्रीज हुआ है। अगर हम ओवरऑल बात करें तो रिसेंटली एक आपका अपडेट आया था कि भारत का जो डिफेंस सेक्टर के अंदर इंक्रीज देखा गया है स्पेंडिंग में 4.2% है, राइट। तो यहाँ पे लेकिन 2023 का डेटा है, राइट, तो इसलिए यहाँ पे अभी जो रैंक है इसकी फोर है, राइट, और 4.2 का इंक्रीज देखा गया इनके defence expenditure में, इतना आपको याद रखना है, ठीक है। ये जो डेटा है ना इसको स्टार लगा लेना। तो 4.2 और 4 नंबर की रैंक, भारत का नंबर चार याद रख लेना तुम, बड़ा सिंपल सी बात है, ठीक है। कितना है, 83.6 बिलियन डॉलर्स, तो ये भी स्टूडेंट्स आपने याद रखना है, 83.6 बिलियन डॉलर्स। जो रशिया है आपका स्टूडेंट्स वो थर्ड नंबर पे आ रहा है, ठीक है, थर्ड रैंक पे है विद 109 बिलियन डॉलर्स। तो 83.6 पे अपना भारत है। फिर देखो सऊदी अरब है, यूनाइटेड किंगडम है, यूके, जर्मनी है यूरोप में, फिर यूक्रेन, फ्रांस और जापान। तो जापान का याद रख लेना क्योंकि टॉप टेन में टेंथ नंबर किसका है, जापान का है। तो जापान का स्पेंडिंग है 50 बिलियन डॉलर के आसपास, ठीक है, 50 पे पहुंच गया टेंथ नंबर पे आते आते। अपना फोर्थ पे था 83.6, 4.2% यहाँ पे स्टूडेंट्स इंक्रीज देखा गया है। भारत का रैंक है फोर और टॉप टेन में स्टूडेंट्स ये स्पेंडिंग हो जाती है इन बिलियन यूएस डॉलर्स, ठीक है। तो ये टॉप टेन कंट्रीज हैं और साथ में स्टूडेंट्स एक ओवरऑल डेटा आपको प्रोवाइड करेंगे जिसपे आप नजर दे-, देख सकते हो कि यहाँ पे जो डिफरेंट एक्सपेंडिचर्स हैं अलग-अलग सेक्टर में यहाँ पे अलग-अलग कंट्रीज का कि कितना इंक्रीज और डिक्रीज देखा गया है, राइट। तो कंपैरिजन चार्ट कह सकते हो आप। यहाँ पे आपको कुछ-कुछ बातें एक ओवरऑल बस याद रखनी है, ठीक है। तो जैसे कि आप देखो यहाँ पे global military expenditure, global military expenditure कितना रहा, dollar two four four three billion, जो कि 2022 से अब तक 6.8% इंक्रीज देखा गया है। अभी हम बात कर रहे हैं तेईस की, है ना? तो यहाँ पे अगर हम 22 और 23 में कंपैरिजन करें एक साल का तो 6.8 परसेंट ग्लोबल पूरे विश्व की बात हो रही है, ठीक है? कि सभी ने मिलाकर जो इनका क्या है एक्सपेंडिचर है, जो खर्चा है 2023 वाला, वो 6 परसेंट उसमें बढ़ोतरी देखी गई है इंक्रीज देखा गया है, ठीक है ना बच्चे? अब देखो इसमें टॉप टेन स्पेंडर्स में मैंने आपको बताया, पहले पे यूएस फिर चाइना फिर रशिया और चौथे पे अपना प्यारा भारत, ठीक है? फोर्थ रैंक पे हो जाएगा इंडिया। यहाँ पे वन टू थ्री तो सारे के सारे आपको याद रखने हैं। टॉप टेन में आप एक टेंथ का देखो जापान और ये टॉप फोर देख लेना, ठीक है? Top three US China Russia fourth पे इंडिया है ही, है ना? तो यहाँ पे ये SIPri की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग टॉप टेन स्पेंडर्स जो हमने देख लिए हैं। फिर देखो रशिया का MilitarySpending बताया यहाँ पे कि 24 परसेंट इंक्रीज हुआ है, कितना था? अभी मैंने आपको बताया 109 बिलियन डॉलर्स। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स 24 परसेंट इनका इंक्रीज देखा गया है, तभी ये तीसरे नंबर पे पहुँच गया है है ना? भारत को सरपास करके तीसरे पे आ गया रशिया, याद रखना इसका रैंक। फिर देखो चाइना का MilitarySpending यहाँ पे छह परसेंट इंक्रीज देखा है, ये तो हमेशा शुरू से ही टॉप पर रहते हैं स्टूडेंट्स। यूएस और चाइना जो है अपनी MilitarySpending में, अपने डिफेंस सेक्टर में जो है इसमें रहते हैं। तो यहाँ पे डॉलर 296 बिलियन, ठीक है, इतना हो जाएगा चाइना का। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स भारत के पड़ोसी देश हैं, पाकिस्तान है, चाइना है, फिर बांग्लादेश है। तो अगले कुछ सालों के अंदर जो ये डिफेंस का एक्सपेंडिचर है ये लगभग हर देश का बढ़ता जा रहा है, ठीक है। जितनी भी ये इक्विपमेंट्स होते हैं उनके ऊपर डिपेंडेंसी भी बढ़ रही है देशों की, तो वो अपना जो मिलिट्री एक्सपेंडिचर है वो रेगुलरली बढ़ाकर स्ट्रेंथन कर रहे हैं सेक्टर को, ठीक है ना। तो अपनी NationalSecurity और इन सब इंटरेस्ट को देखते हुए ये सब फैसले लिए जाते हैं। साथ में ही आपको बताना है आपके मिनिस्टर ऑफ डिफेंस जो कि कौन हो जाते हैं, बताएँगे इसको स्टूडेंट्स कमेंट सेक्शन में। फिर देखेंगे यहाँ पे अगर हम मिडल ईस्ट की बात करें, विश्व में जो आपका मिडल ईस्ट है एरिया, तो उनका 9% इंक्रीज देखा गया है, 200 बिलियन डॉलर्स तक पहुँच गया है, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, हाईएस्ट ग्रोथ देखी गई है ये एक डिकेड में। ओके, एंड इसराइल की अगर हम बात करें तो 24% इंक्रीज हुआ है। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स जो ईरान इसराइल का कॉन्फ्लिक्ट है तो उनका तो जो है अपना बढ़ ही रहा है एक्सपेंडिचर, खर्चा वो ज्यादा ही कर रहे हैं। साथ में ही अगर हम सेंट्रल अमेरिका की स्पेंडिंग देखें 2023 में, तो यहाँ पे 54% हायर है चौदह, 2014 से लेकर अब तक 23 तक, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, मैक्सिको की देखोगे डॉलर 11.8 बिलियन, ठीक है ना। यहाँ पे अदर जो डेवलपमेंट्स है जैसे कि इंडिया, याद रखना 83.6 बिलियन डॉलर्स, और कोंगो में भी इंक्रीज है, पोलैंड में भी स्टूडेंट्स यहाँ पे बढ़ोतरी देखी गई है, अल्जीरिया में भी, ठीक है ना। भारत का याद रखेंगे। साथ में ही स्टूडेंट्स ईरान, जैसे हमने इसराइल की बात करी, सिमिलरली ईरान में भी फोर्थ लार्जेस्ट हो जाता है ये मिडल ईस्ट में। मिडल ईस्ट कंट्री है तो वहाँ पे फोर्थ लार्जेस्ट में आ रहा है ईरान। तो ईरान और इसराइल रेगुलरली स्टूडेंट्स अपना वॉर की वजह से जो भी उनके प्रोटेक्शन रीजंस हैं, सिक्योरिटी रीजंस हैं, तो अपना एक्सपेंडिचर बढ़ा रहे हैं, खर्चा बढ़ा रहे हैं। तो फोर्थ लार्जेस्ट हो जाएगा ईरान। साथ में स्टूडेंट्स ये सारा जो डेटा है देखो ओवरऑल हमने सारे सेक्टर्स कवर कर लिए हैं, राइट। यूएस है, चाइना है, रशिया है, इंडिया है। तो यहाँ पे आपको इतनी बातें याद रखनी है। और एक क्वेश्चन आपसे और पूछना है मुझे, जैसे हम यहाँ पे स्पेंडिंग कर रहे हैं, खर्चा कर रहे हैं, ठीक है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट होता है, तो सिमिलरली हम जो है इंपोर्ट पे बहुत डिपेंडेंट रहते हैं, है ना। रशिया से भी इंपोर्ट कर रहे हैं हम, यूएस से भी इंपोर्ट कर रहे हैं इक्विपमेंट्स को, एयरक्राफ्ट्स को, मिसाइल्स को। तो आपको ये बताना है अब यहाँ पे जो एक क्वेश्चन है स्टूडेंट्स कि रिसेंटली हमने एक्सपोर्ट भी किया है क्या डिफेंस में, एक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है जो इंडिया ने भेजी है फिलीपींस को, जिसके ऊपर हमने स्पेशली एक डेडिकेटेड वीडियो भी बनाया है। उसकी डिटेल्स के लिए आप ज़रूर देख सकते हो हमारे ऑफिशियल चैनल पर, Galaxy Classes पर। पर आपको उस मिसाइल का नाम बताना है जिसके बारे में हमने डिस्कशन भी करी, भारत ने डिलीवर करी फिलीपींस को, ठीक है। तो उस क्रूज मिसाइल का आपको नाम बताना है कमेंट सेक्शन में, जाते जाते स्टूडेंट्स बता के जाना, और उस वीडियो को आप डेफिनेटली देख सकते हो। तो students this is all for today's class and I hope आपको ये सारा डेटा जो है ओवरऑल पिक्चर माइंड में रहेगी कि इस तरीके से जो है सारे देश अपने डिफेंस सेक्टर को स्ट्रेंथन करके, ठीक है, एक्सपेंडिचर अपना रेगुलरली बढ़ाते जा रहे हैं। तो जुड़े रहिए स्टूडेंट्स Galaxy Classes से and have a nice day.